तो hello hi guys, welcome back to your own academy Abhi Academy. दोस्तों मैं अभिषेक कुमार आपके सामने फिर से लेकर आया हूं Bhartiy Sanskriti Evam Rashtriy Gaurav के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो तेरह तारीख को होने वाले हमारे एग्जाम्स में हमें देखने को मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने कि कोक शास्त्र के रचयिता थे। ऑप्शंस हैं भास्कर, कोका पंडित, आर्यभट्ट या पाणिनि। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि कोका पंडित इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, भारत का पहला चिकित्सक किसे माना गया है? <clears throat> जीवक को, चरक को, नागार्जुन को या सुश्रुत को? तो ऑप्शन नंबर इसका भी बी यानी कि चरक लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसायन विज्ञान किस काल में प्रसिद्ध रहा था? वैदिक काल में, बुद्ध काल में, गुप्त काल में या मुगल काल में? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा यानी कि वैदिक काल में। नेक्स्ट है, जंतु विज्ञान शाखा है रसायन विज्ञान की, गणितीय गणितीय विज्ञान की, जीव विज्ञान की या पशुपालन की? तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा यानी कि जीव विज्ञान की। जंतु विज्ञान जो है वो जीव विज्ञान की ही एक शाखा है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं पतंजलि, नागार्जुन, ब्रह्मगुप्त या बुद्धगुप्त। तो योग की जो स्थापना की थी वो आचार्य पतंजलि ने की थी, जो महर्षि पतंजलि थे उन्होंने की थी। तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दशमलव पद्धति का आविष्कार किसने किया? ऑप्शंस हैं ब्रह्मगुप्त ने, आर्यभट्ट ने, भास्कर ने या इनमें से कोई नहीं। तो जो सही जवाब है इसका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आर्यभट्ट ने। आर्यभट्ट ने ही दशमलव पद्धति का आविष्कार किया था और जीरो की भी खोज आर्यभट्ट ने ही की थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजगणितीय शाखा है विज्ञान की, गणित की, कंप्यूटर की या इनमें से कोई नहीं। तो बीजगणित जो है वो गणित की एक शाखा है, मैथ्स की एक शाखा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंक गणित का प्राचीन ग्रंथ है गणित सार संग्रह, वक्षाली ग्रंथ, आर्यभट्टीय ग्रंथ या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अभी तक मैंने जो पढ़ा है किताबों में या मॉडल्स में या जहाँ कहीं जहाँ कहीं से भी मैंने इस क्वेश्चन के बारे में पढ़ा है उसका आंसर मैंने आर्यभट्टीय ग्रंथ ही पढ़ा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। लेकिन कहीं कहीं पर कोई कोई स्टूडेंट्स इसमें डाउट बताते हैं, तो यदि आपको इसकी प्रॉपर नॉलेज है, प्रॉपर तरीके से पता है कि इसका सही जवाब क्या होगा, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में इसको ज़रूर बताना। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन मेरे हिसाब से अभी तक जो इसका सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि आर्यभट्टीय ग्रंथ ही है। तो भारतीय अंकगणित का जो प्राचीन ग्रंथ है वो आर्यभट्टीय ग्रंथ हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु मानस के लेखक थे। तो ऑप्शंस है मुंजाल, नीलकंठ या रामानुज या श्रीपति मिश्रा। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मुंजाल। लघु लघु मानस की रचना जो की थी वो मुंजाल ने की थी। ठीक है फ्रेंड्स, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग के कितने तत्व माने गए हैं? छः, आठ, दस या बारह? तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि आठ सही जवाब लगा देंगे। आठ तत्व माने जाते हैं योग के। ठीक है फ्रेंड्स, भारत का विश्व में बड़ा, सबसे बड़ा योगदान क्या है? गणित, योग, चिकित्सा विज्ञान या अंतरिक्ष विज्ञान? तो भारत ने जो है गणित में भी अच्छा खासा योगदान किया है, चिकित्सा के क्षेत्र में भी किया है, योग में भी किया है और अंतरिक्ष में भी किया है। लेकिन दोस्तों प्राचीन काल से ही यदि देखा जाए तो योग में भारत ने एक अनूठा ही योगदान दिया है विश्व को। तो इसका जो सही जवाब हम लगा देंगे, सबसे बड़ा योगदान जो लगा देंगे भारत का विश्व में, वो योग यानी कि ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के ब्रेन ट्यूमर का इलाज किसने किया था? जीवक ने, चरक ने, नागार्जुन ने या सुश्रुत ने? तो इस क्वेश्चन में भी कुछ डिफ़िकल्टीज़ हैं क्योंकि मैंने जहाँ पर भी पढ़ा है उस इसका आंसर जीवक ही पढ़ा है, लेकिन कुछ जो मेरे मित्र हैं या जो स्टूडेंट्स हैं वो इसका नागार्जुन भी बताते हैं और कहीं-कहीं पर दोस्तों सुश्रुत भी सुनने को मिल जाता है। तो प्लीज़ इसका कॉन्सेप्ट अगर किसी को भी क्लियर है, किसी को भी इस क्वेश्चन के बारे में सही से पता है तो वो कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी मेरे हिसाब से जो लगाएंगे वो जीवक ही मैं लगा देने वाला हूँ, लेकिन किसी को भी यदि इसमें कुछ दिक्कत है, परेशानी है और इसके बारे में क्लियर पता है तो वो मुझे ज़रूर बताएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सर्वश्रेष्ठ अंग होता है आत्मा, बुद्धि, इंद्रियां या प्रकृति। तो पांच इंद्रियां होती हैं मनुष्य शरीर की जो सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ मानी जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हम लगा देंगे, यानी कि इंद्रियां। हठ योग में विशेष क्रिया होती है पित्त, खांसी, यम या ये सभी। तो हठ योग में पित्त, खांसी और यम सभी प्रकार की जो ये क्रियाएं हैं ये विशेष रूप से देखी जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब लगा देंगे, यानी कि ये सभी। नेक्स्ट है, सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह होता है शुक्र, शनि, बृहस्पति या बुध। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि बृहस्पति इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का सबसे दूरस्थ ग्रह है शनि, वरुण, यम या अरुण। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वरुण। राशियों की संख्या होती है दस, बारह, अठारह या चौबीस। तो ये जो राशिफल होते हैं, राशियाँ होती हैं, ज्योतिष राशियाँ होती हैं, इनके बारे में बात कर रहा है। तो कुल बारह राशियाँ होती हैं जो ज्योतिष विद्या में बताई जाती हैं या दिखाई जाती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बारह, बारह राशियाँ होती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमास का समय होता है अट्ठाईस दिन, साढ़े उन्नीस दिन, तीस दिन या इकतीस दिन। तो चंद्रमास का जो समय होता है वो होता है अट्ठाईस दिन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्र ग्रहण होता है चंद्रमा पृथ्वी की सापेक्ष स्थिति, सूर्य एवं चंद्रमा की सापेक्ष स्थिति, चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य की सापेक्ष स्थिति, या इनमें से कोई नहीं। तो चंद्र ग्रहण जो पड़ता है वो सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी इन तीनों की सापेक्ष स्थिति में ही पड़ता है, जब ये तीनों एक दूसरे के सापेक्ष स्थिति में आ जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रवर्ष का समय होता है तीन सौ चौवन और आधा दिन, तीन सौ पैंसठ दिन, तीन सौ चौंसठ दिन या इनमें से कोई नहीं। तो चंद्रवर्ष का जो समय होता है वो होता है तीन सौ चौंसठ दिन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चंस हैं दोस्तों, बाकी और भी इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं हमारे वो आपको मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और इससे पहले भी हमारी दो वीडियोस हैं Bhartiy Sanskriti और राष्ट्र गौरव के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के लिए ही। इन दोनों वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।